हेलो एंड welcome guys, कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं काफ़ी अच्छे होंगे। ग्रैंड ड्रीम टी टेन चैंपियनशिप का 25 मैच कवर कर रहे हैं मुकाबला KLZ vs RST के बीच में ये मैच खेला जाएगा। इन्वेस्टमेंट पर्पज मैच काफ़ी अच्छा रहेगा। रिसेंट इस सीरीज़ का हमने कल भी मॉर्निंग में दो मैचेस कवर किए थे। दोनों ही मैच में ऑलमोस्ट आप सभी लोगों ने बहुत ही अच्छे प्रॉफिट कमाए। काफ़ी सारे लोगों ने तो मिनी जेल भी विन किए। तो ये भी मैचेस ऐसा इन्वेस्टमेंट के लिए सजेशन देंगे। रीज़न ये है कि बहुत सारे यहाँ पे ट्रंप प्लेयर्स हैं जिनकी सिलेक्शन देखोगे तो पंद्रह परसेंट, आठ परसेंट ऐसे दिखेंगे। तो किस प्लेयर को यहाँ से आप सभी को स्मॉलेस्ट टीम्स में पिक करके चलना है, किस प्लेयर को ग्रैंड लीग टीम्स में ट्राई करना है, क्या कुछ आपके लिए कैप्टन और वाइस कप्तान की इस मैच के डिफरेंशियल ऑप्शंस रहेंगे, वो सारी चीज़ें इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो एंड तक देखो ताकि इस मैच से जुड़ी जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो सारी चीज़ें आप पूरे अच्छी तरह से जान पाओ। तो एंड तक इस वीडियो को देखना। और गाइस सबसे पहले देखो, जो लोग भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी आने वाली वीडियोस होंगी इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिलेंगे। और वैसे भी गाइस आप सभी लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। बात करेंगे सबसे पहले इनकी प्ले प्रिडिक्शन के बारे में। तो ये match grand Rimble T ten championship का 25 मैच है जो सात बजे करीब में स्टार्ट होता हुआ सेलेंगोर टॉप क्लब ग्राउंड पे ये मैच दिखेगा, जहाँ पे रिसेंट इससे पहले के सीरीज़ के बहुत सारे मैचेस ऑलरेडी खेले जा चुके हैं। एवरेज स्कोर जो है अस्सी से एक सौ दस के आसपास में आपको ये स्कोर बंद हुए दिखेंगे। बाकी ये जो वेन्यू है पूरी तरह से बॉलिंग बैटिंग दोनों की अच्छी हेल्प कर रही है। और रिसेंट फॉर्म बेसिस पे देखें तो यहाँ पर बैलेंसड ही आपको पिच एक तरह से दिखेंगी। बाकी के रिसेंट जो सोलह मैचेस इस वेन्यूज़ पे खेले गए थे, बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम ने सात बार जीते, बैटिंग सेकेंड विन करने वाली टीम आठ बार जीते। टेलीग्राम से भी जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो भी ग्रैंड लीग स्मॉलेस्ट की फाइनल टीम्स होती है वो सबसे पहले आपको अपने टेलीग्राम पे ही टीम देंगे, जुड़ने के लिए सर्च भी नहीं करना है। तो टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए देखो यहाँ पे सर्च के आइकन पे आना है, यहाँ पर आपको FANTASY CRIC FAN जैसे ही सर्च करोगे ना आपको यहाँ पर नौ हज़ार दो सौ से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स मिल जाएंगे। टेलीग्राम को भी ज्वाइन करना, पर आपको वहाँ पर बहुत सारे फेक अकाउंट मतलब फेक चैनल वाले भी अवेलेबल है, तो आसान रहेगा आप हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से टेलीग्राम को ज्वाइन करें, ईजिली आप जुड़ पाओगे। बात करेंगे सबसे पहले यहाँ पे जो KLZ की टीम है, इनकी possible playing eleven, batting order, player status के बारे में। तो इनकी टीम ने अपने रिसेंट के जो छः मैचेस खेले हैं, तीन जीते हैं, तीन मुकाबले हार कर आ रही है। और देखो इनकी टीम की ओर से मुराद अली नजर आएंगे, जिसमें ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही कराते हैं। टी टेन के सात मैचों में बानवे रन, पंद्रह का एवरेज, जहाँ पे तीन विकेटें था। स्मॉली के काफ़ी बेस्ट चॉइस है और यहाँ से मुराद अली को हम टीम्स में पिक करके जाएंगे। देखोगे तो लगभग एक परसेंट लोग ही टीम्स में इनको ले पाएँ। तो इस मैच के वैसे भी पूरी डिफरेंशियल है, टीम्स में ज़रूर से ट्राई करना, सीवीसी भी करना चाहो तो इनको आप करके जा सकते हो। स्मॉलिस के बेस्ट चॉइस रहेंगे, ज़रूर से पिक करना। इनके अलावा गाइस यहाँ पे जो काशिफ सजाद की बात करेंगे तो ये भी विकेट कीपिंग ही कराते हैं। टी टेन के चार मैचों में छः रन, जिसमें दो का औसत था। रीजन मैचों में सत्रह, अड़तीस, इससे पहले तेरह। इनकी जो सिलेक्शन परसेंटेज है वो थोड़ी ठीक है, देखोगे तो 96 परसेंट टीम्स में रखे। रीज़न ये है कि बैटिंग ऑर्डर टॉप ऑर्डर में करा रहे हैं, कभी कभार ओपनिंग भी आ रहे हैं, प्लस पॉइंट्स में विकेट कीपिंग से कैचेस के भी पॉइंट्स देंगे।
तो यहाँ से इनको भी आप टीम्स में ले जा सकते हो। Kamran Hamid right hander batsman right medium fast bowling है। इक्कीस मैचों में बानवे रन सिर्फ पंद्रह विकेट था। टी टेन के टोटल सात मैचेस तिरपन रन तेरह का एवरेज तीन विकेट, रिसेंट फॉर्म सोलह का स्कोर विकेटलेस दो ओवर्स बॉलिंग, इससे पहले भी पच्चीस का स्कोर दो विकेट। देखोगे तो ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही इन्होंने करा। स्मॉलिस में हम एज अ प्लेयर इनको रखेंगे। अगर आप ग्रैंड लीग्स वगैरह खेल रहे हो तो सी बी सी भी वहाँ पे इनको इस मैच में ज़रूर से करके जाना। अब इनके अलावा गाइस यहाँ पे जो शकील अहमद नजर आएंगे right hander batsman right medium fast bowling है। लास्ट मैच में विकेटलेस आए थे। इससे पहले इनका बाईस का स्कोर वन विकेट है, वन विकेट है। इनका भी बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही दिखेगा। स्मॉलिस के लिए अच्छे ऑप्शंस रहेंगे। अगर आप इन्हें ग्रैंड लीग्स वगैरह में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो वहाँ पे आप सी बी सी करना। वैसे भी एटी एट परसेंट लोग टीम्स में इनको रखें, आप भी स्मॉल लीग्स में लेकर ही जाना। Aryan Amin right hander batsman right medium bowling है। टी टेन के पंद्रह मैचों में अट्ठाईस रन सात के एवरेज जहाँ पे आठ विकेट आया था। अब लास्ट फॉर्म में ग्यारह का स्कोर विकेटलेस आए थे, जिसमें एक ही ओवर्स की बॉलिंग इससे पहले अट्ठाईस का स्कोर तीन विकेट। देखो इनकी ओवर्स कर सकते हैं, ऑलरेडी इनके पास बॉलर्स अवेलेबल है। इनसे बेहतर है कि आप अमजद खान में से किसी एक को रखो। लास्ट मैच में सत्रह का स्कोर विकेटलेस, एक रन स्कोर विकेटलेस, सत्रह स्कोर दो विकेटें। अभी ये पूरी तरह से रिसेंट दो मैचों में फ्लॉप थे। आप इन दोनों में से किसी एक ही प्लेयर्स को रखो। हालांकि आर्यन अमीन टी टेन के अंदर थोड़ी अच्छे मैचेस खेलें तो एक्सपीरियंस इनके पास बेहतरीन रहेगा। आप आर्यन प्रीमियर को भी चाहो, आर्यन अमीन के साथ भी जाओ तो यहाँ पर जा सकते हो, जिनकी सेवेंटी नाइन परसेंट लोग टीम्स में एज अ प्लेयर लेकर जा रहे हैं। अगर आप भी चाहो तो टीम्स में ले सकते हो रिस्क। बाकी यहाँ पर हमजा जावेद उतना अच्छा परफॉर्मेंस है नहीं। अभिजोत सिंह इनको भी ग्रैंड लीग टीम्स में रख रहे हैं। जाकिरुल्लाह ये भी जीएल के लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे। गाइस ध्यान में रखना अली मुराद है और पहले ऑप्शंस पे मुराद अली रहेंगे, तो ये चीज़ें ध्यान में रखना। बाकी इनकी कुछ ना अच्छा परफॉर्मेंस उतना भी है नहीं। शाही की बात करेंगे तो लास्ट मैच में उतना भी मैचेस इन्होंने खेले नहीं। टी टेन टी ट्वेंटीज़ के आठ मैचों में सिर्फ तीस तीस का एवरेज था, तो अभी आप इन्हें जी एल टीम्स में ही रखो। बाकी के जो भी यहाँ पे बेंच ऑप्शंस प्लेयर दिखेंगे, इनमें से अगर कोई भी प्लेयर यहाँ से खेलता है तो इन सभी प्लेयर्स के स्टार्ट्स आपको सीधे हमारे टेलीग्राम पे मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा, टेलीग्राम को हमारे ज़रूर से ज्वाइन करना। अब आर एस टी की टीम्स की बात करेंगे, छः मैचों में दो जीते हैं, तीन हारे हैं, एक नो रिजल्ट था। और इनकी टीम की ओर से राजकुमार नजर आएंगे। लास्ट मैच में फोर्टी एट था, इससे पहले एक पंद्रह, उतना भी खास अच्छा परफॉर्मेंस इनका रिसेंट के मैचों में दिखेगा नहीं। हालांकि टी टेन के बीस मैचों में दो सौ इकतीस रन बारह का एवरेज है। रिस्क लेना होगा तो आप स्मॉली में ले सकते हो, पर अभी हम यहाँ से इनको इग्नोर करके जा रहे हैं। वही उसके बाद अगर हम यहाँ पे थाई लेथिल की बात करेंगे, टी टेन के तीन मैचों में चौदह रन तीन विकेट आया था। रिसेंट फॉर्म आठ का स्कोर विकेटलेस, एक ओवर्स के बॉलिंग इससे पहले डक पर आउट हुए थे। बॉलिंग से भी फॉर्म देखोगे तो उतना भी अच्छा इनका नहीं दिखेगा रिसेंट के मैचों में, ओवर्स भी कट रहे हैं। बैटिंग से भी टेन प्लस स्कोर इनका हर एक मैचों में था, इससे ज़्यादा इन्होंने स्कोर कराया नहीं। अगर आपको ग्रैंड लीग टीम्स में लेना होगा तो आप ले सकते हो, या फिर दोनों ही ओपनर्स में से किसी एक बैटिंग के आप टीम्स में रिस्क लेकर जाना। बाकी पीटर इसाक ये हमारे टीम्स में रहने वाले, जो कि टी के तीन मैचों में 110 रन, पचपन का औसत और दो विकेट था। रिसेंट फॉर्म में ये तेरह का स्कोर, दो विकेट इससे पहले ग्यारह अड़तीस प्लस वन विकेट। इससे पहले स्टार्टिंग थोड़ी मैचेस अच्छे आए थे जिसमें चार विकेटें वन विकेट, इस तरह से इनकी दिखी परफॉर्मेंस बैटिंग से भी। तो अभी पीटर इसाक ये स्मॉलिस्ट के बेस्ट ऑप्शंस रहेंगे, आप इनको यहाँ पे पिक कर लेना। जो कि देखोगे तो यहाँ पर 83 परसेंट लोग टीम्स में इनको भी पिक करके जा रहे हैं। तो स्मॉलिस्ट के अच्छे ऑप्शन है, ज़रूर से ट्राई करना। वही अगर आप यहाँ पर शिवा की बात करेंगे तो वनडेज के मैचेस के लिए लास्ट फॉर्म ये टी टेन के अंदर देखो तो दो का स्कोर विकेटलेस आए, इससे पहले पैंतीस ग्यारह बारह उतना भी अच्छा खास परफॉर्मेंस है नहीं टी टेन के अंदर। टेन और ट्वेंटी प्लस स्कोर आपको करके स्कोर दे सकते हैं। पहले इनकी टीम बैटिंग कराएंगे तो आप रिस्क लेना। बाकी उकुल की बात करेंगे तो ये भी फ्लॉप जा रहे हैं। नशीर की नशीर का जो स्टार्ट्स है ना, ये लेफ्ट हैंडर बैट्समैन और लेग ब्रेकर बॉलिंग है, थोड़ी सी बॉलिंग फॉर्म अच्छा है, अच्छे विकेट टेकर्स यहाँ पे दिखे। तो अभी नशीर को रखेंगे, नाइन क्रेडिट में आपको इस मैच में मिल जाएंगे। वही अगर आप इनके अलावा फहद अली की बात करेंगे, लास्ट मैचों में डक पर आउट, इससे पहले आठ उसके बाद दस रन का स्कोर था। टी टेन के दो मैचों में तीन रन, ग्रैंडिस के लिए ज़्यादा अच्छे ऑप्शन रहेंगे। चंदन कुमार अभी तक एक ही मैचेस के लिए सिक्स सेवन डाउन बैटिंग के लिए आ रहे, इन्हें भी आप ड्रॉप करके ही जाओ। संतोष ये टीम्स के अच्छे ऑप्शंस बॉलिंग से दिखेंगे, जिसको कभी कभार डेथ में भी ओवर्स डालते हैं। तो बॉलिंग फॉर्म थोड़ी अच्छा है इनके पास, अगर आप एज अ प्लेयर लेना चाहो तो ले सकते हो। एट्टी टू परसेंट लोग टीम्स में इनको पिक कर रहे हैं। बाकी यहाँ पर अनिल जो विकेट कीपिंग है, बहुत नीचे बैटिंग ऑर्डर है। और इनके अलावा जो नीलेश है ना गाइस, अब इनकी फॉर्म देख ही सकते हैं। जितने भी मैच खेले हर एक मैचों में इन्होंने एक से दो विकेटें निकाल कर दिए। तो वैसे भी यहाँ पे इनको हम ड्रॉप करेंगे नहीं, एटी टू परसेंट लोग टीम्स में रखें तो एज अ प्लेयर इनको हम लेकर ही जाएंगे। बाकी के इनके जो भी बेंच ऑप्शन है, इनमें से जो भी प्लेयर खेलेंगे ना, इन सभी प्लेयर्स का स्टार्ट्स इन्फॉर्मेशन मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जितने लोग भी टेलीग्राम से नहीं जुड़े हमारे ज़रूर से जुड़ जाना। अब बात करेंगे यहाँ पर देखो, एक प्लेयर से आपको खुद रिस्क लेना है, वो चाहे तो आप बॉलिंग ऑप्शन से लो या फिर आप बैटिंग ऑप्शन से लो। देखो बॉलिंग से यहाँ पर रिस्क लेने के लिए कोई दूसरा ऑप्शन अगर है तो यहाँ पर शिवा नज़र आएंगे, जो कि ऑलमोस्ट एक अच्छे विकेट टेकर्स रह सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल इनके साथ ही हम जा रहे हैं। आर एस टी के भी पाँच प्लेयर्स हो चुके हैं और के एल जेड के छः प्लेयर्स इस मैच में अवेलेबल है। सेम टीम्स के साथ ही इन्वेस्टमेंट करें, हो सकता है कि फाइनल टीम्स में आपको एक दो चेंजेस हो। तो टेलीग्राम पे अपडेट्स देंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जितने लोग भी टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं ज़रूर से ज्वाइन करना। देखो कैप्टन और वाइस कप्तान ऑप्शंस के लिए पीटर इसाक और करण हमीद, जो कि ये दोनों ही ऑप्शंस बेस्ट चॉइस रहेंगे। आप सी बी सी रोटेशन कर सकते हो। पीटर इसाक थोड़े एक्सपीरियंस वाले अच्छे ऑप्शन है, फिर भी हम हमीद के साथ ही कैप्टन करके जाएंगे। सेम टीम्स के साथ इन्वेस्टमेंट हो सकता है हमारे फाइनल टीम्स में एक दो चेंजेस हो, तो टेलीग्राम पे अपडेट्स दे देंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। जितने लोग भी नहीं ज्वाइन किए ज़रूर से जुड़ जाना। मिलते हैं मैच टाइम, तब तक के लिए आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें।